नमस्कार, मैं कनक, आप देख रहे हैं अर्थ प्रकाश। आइए नजर डालते हैं आज की कुछ खास खबर।
आने वाली 12 नवंबर को हिमाचल विधानसभा के चुनावों को लेकर अर्थ प्रकाश की टीम पहुँची दून विधानसभा के क्षेत्र पहाड़ी इलाके में, जहाँ पर आपके उम्मीदवार स्वर्ण सिंह सैनी अपना चुनाव प्रचार कर रहे हैं।
आगामी 12 नवंबर को हिमाचल के विधानसभा के चुनावों को लेकर हर पार्टी के उम्मीदवार अपनी जी तोड़ मेहनत कर रहे हैं, अपने अपने क्षेत्र के मतदाताओं को लुभाने के लिए हर प्रयास कर रहे हैं ताकि उनको बैलेट बॉक्स में अधिक से अधिक जो है वोट मिल पाए, जिसको लेकर वो हर मतदाता को मिलना की कोशिश कर रहे हैं और अपने वादे जो हैं उनको दिखा रहे हैं, बता रहे हैं कि हम आने वाले चुनाव के बाद हमारी अगर सरकार आती है तो हम क्या किस किस प्रकार के कार्य करेंगे, क्या विकास रह गया, क्या नहीं रह गया। इसी चक, इसी पॉज। इसी क्रम में आज हम अर्थ प्रकाश की टीम जो है दून क्षेत्र हिमाचल में आई है, जहां पर दूर दराज के क्षेत्रों में मैं दिखाना चाहूँगा, मनीष मेरे जो कैमरामैन हैं वो दिखाएंगे ज़रा कि ये हम पहाड़ी इलाके में हैं, दून दून क्षेत्र के पहाड़ी इलाके में हैं, जो कि बद्दी से लगभग 25-30 किलोमीटर ऊपर की तरफ ये गांव है। ये जो गांव है यहाँ पर देखिए दूर दराज में कहीं कहीं घर हैं जहाँ पर जो हैं उम्मीदवार हैं खुद जाकर वहाँ पर लोगों से मिल रहे हैं और अपने वादे कर रहे हैं कि हम आने वाले चुनाव में जो जो हमारे वादे हैं, जो हमारी पार्टी के कार्य हैं वो किस प्रकार करेंगे। आइए हम देखते हैं कि किस प्रकार आम आदमी पार्टी के कार्य जो हैं उम्मीदवार हैं स्वर्ण सिंह सैनी जी आज यहां पर पहुंचे हैं, उनसे एक विशेष मुलाकात करते हैं। अभी हम पहुंचे हैं दून विधानसभा क्षेत्र के गांव कांसला में। ये जो गांव है ये बद्दी से तकरीबन 25-30 किलोमीटर ऊपर पहाड़ी क्षेत्र में है। हालांकि इस गांव में जो आबादी है बहुत ही कम है, इसमें गिने चुने 15-20 घर हैं, जिसमें कुल मिला के मेरे हिसाब से शायद 100 या 200 लोग ही इस गांव में रहते हैं। लेकिन प्रत्याशी जो हैं यहाँ पर अपनी उम्मीदवार जो हैं अपने मतदाताओं को मिलने के लिए पहुंचे हैं। आइए बात करते हैं स्वर्ण सिंह जी से, जो कि आम आदमी पार्टी से उम्मीदवार हैं। स्वर्ण सिंह जी, ये थोड़ा सा बताएंगे कि ये गांव कितना दूर है और क्या-क्या समस्याएं हैं इसकी?
ये बद्दी थे, बद्दी से जी, हाँ जैसे ये बद्दी से ये आठ दस किलोमीटर दूर है जी। ऊपर पहाड़ी क्षेत्र है। रोड तो आप देखा है कि रोड की कैसी पोजीशन है यहाँ पे। दोनों पार्टियां बारी बारी से आती रही, लेकिन किसी ने इन लोगों की सुनवाई नहीं की।
यहाँ मेन जो जो आप लोगों से मिले हो तो लोगों की सबसे पहले जो समस्या है वो क्या समस्या रही है?
सबसे बड़ी समस्या रोड की है जी इस एरिए में। देखो, शिक्षा और स्वास्थ्य की तो है ही है, लेकिन सबसे पहली ये समस्या है इन लोगों की कि यहाँ पे रोड नहीं है, इनको घर में आने जाने के लिए विपता पड़ जाती है। अगर कहीं बाज़ार में नीचे सामान लेने जाना है, आना है, तो उसके लिए बहुत परेशानी है इन लोगों की। तो हम चाहते हैं कि मैं इन्हीं चीज़ों को देखने के लिए आया कि अगर हमें मौका देती है हमारी दून की जनता, तो हम इन मुद्दों के, ये यहीं की बात नहीं है, ये तो हमने अभी आज प्रत्यक्ष देखा ना आपने, मैंने तो काफ़ी देखा है ऊपर पहाड़ में दो दो तीन तीन चार चार किलोमीटर के टुकड़े हैं, जो ये लोग चार चार पाँच पाँच किलोमीटर के टुकड़े भी पक्के नहीं करवा सके।
तो ऐसे कितने क्षेत्र हैं जो आपके विधानसभा क्षेत्र में आते हैं, कितने गांव हैं ऐसे?
बहुत है सर, इसमें तो दो ढाई सौ से लेके तीन सौ तक गांव है जी, जहाँ पे सड़कों से महरूम है लोग,
जहाँ तक अभी तक मूलभूत सुविधाएं नहीं मिली।
मूलभूत सुविधाएं नहीं है।
तो यहाँ बिजली विजली ठीक रहती है जी?
बिजली तो चलो, बिजली की तो नहीं है प्रॉब्लम, लेकिन पानी की बहुत प्रॉब्लम है जी। ऐसे पहाड़ी क्षेत्र में पानी की, पानी के लिए भी कई जगह लोग रोते देखे हैं मैंने कि हम पानी के लिए इतने परेशान हैं।
तो अब जैसे कि 12 नवंबर को चुनाव है, बहुत ही कम समय रह गया है, तो आपको लग पाता है कि ये जो 12 10 तारीख तक आप ये सभी लोगों से मिल पाएंगे, इनकी समस्याओं का जायज़ा ले पाएंगे?
देखो जी, कोशिश मेरी है कि मैं पूरी विधानसभा में घूमूंगा और मैं आठ नौ महीने से घूम रहा हूँ। मैंने बहुत सी समस्याएं अपनी डायरी में नोट करके रखी हुई है कि जो मैं ये मतलब एक प्रण किया है कि अगर हमें मौका मिला तो मैं इन समस्याओं को, छोटी छोटी जो समस्याएं हैं, चार पाँच किलोमीटर के टुकड़े हैं, पानी की प्रॉब्लम है, और शिक्षा सुविधा, स्वास्थ्य की प्रॉब्लम है, ये सब दूर करने के लिए मैंने जहाँ जहाँ पे ज़्यादा मेजर प्रॉब्लम है मैंने वो सब नोट करके रखी हुई है जी।
स्वास्थ्य के लिए तो ये कह रहे हैं कि जी इन्होंने जो अभी हिम एक हिम युग करके चलाया है, हिम केयर करके चलाया है, जिसमें इन्होंने लगभग साढ़े छः लाख लोगों को कवर किया है, तो वो क्या ये यहाँ तक लोगों के पास पहुँच नहीं पाया?
हिम केयर, वो हर आदमी तक नहीं पहुँच पाया जी। कुछ लोग जो उसके लिए उसको जानते थे, जिनको उसके बारे में ज्ञान था, उन लोगों ने वो हिम केयर कार्ड बनाए हैं। बहुत से लोग हमारे ऐसे हैं जिनको पता ही नहीं उस चीज़ का कि ये क्या स्कीम है, वो उस इस स्कीम से महरूम है और वो मजबूर है प्राइवेट हॉस्पिटलों में अपनी लूट करवाने के लिए, लूट लूट रहे हैं प्राइवेट हॉस्पिटल उनको। सरकारी हॉस्पिटल के नाम की तो कोई चीज़ ही नहीं है जी।
जैसा कि आपने देखा कि ये दूर दराज गांव में लोग अगर बीमार पड़ जाएं तो इन लोगों को नीचे ले जाने के लिए ही अपने बीमार बीमार मरीज़ को नीचे ले जाने के लिए बड़ी जद्दोजहद करनी पड़ती है। स्वर्ण सिंह सैनी जी का ये कहना है कि अगर ये जीतते हैं अपने इलाके में तो सबसे पहले ये अपने इलाके में जो लोगों की मूल मूलभूत सुविधाएँ हैं, जैसे कि सड़क हो गई, पानी हो गई, शौचालय हो गया, इन पे काम करेंगे। तो आइए देखते हैं कि आने वाले समय में स्वर्ण सिंह सैनी जी अपना विधानसभा क्षेत्र को जीत पाते हैं और जीत पाने के बाद क्या इस इस इलाके को स्वर्ण युग में बदल पाएंगे। मैं अर्थ प्रकाश करमजीत, चंडीगढ़।
आइए बात करते हैं इसी गांव के निवासी गुरदयाल जी से। गुरदयाल जी, आपके गांव में जो सबसे ज़्यादा समस्या क्या है, लोगों को क्या दिक्कतें आ रही हैं?
सर यहाँ तो दिक्कतें ही दिक्कतें हैं, पानी की प्रॉब्लम है, मेन पानी की दिक्कत है, पानी नीचे से पेयजल मतलब है नहीं, पूरा होता ही नहीं। और दूसरे में रोड का आपने देख ही लिया हाल क्या है, रोड बिल्कुल नहीं है। रोड ये भी रोड अभी ज़बरदस्ती निकला जो जितना निकला है, ये खुद पब्लिक ने अपने पैसों से निकाला है, ये नीचे वाला तो ये जो नीचे हम नीचे को आए, ये अपने पैसों से निकाल के तब वो किया है।
ये जो कच्चा रास्ता, जी जी जी।
और जो मेन है वो भी आपने देख लिया क्या हाल है उसका।
तो पानी कैसे आपूर्ति कैसे होती है पानी की जी?
पानी की पूर्ति जी मतलब यहाँ बॉडी है, बॉडी से लाते हैं गर्मियों में, तो गर्मियों में पूरा नहीं
तो जैसे जैसे ये अ, पाइप बिछा रखी है उन्होंने पानी की, इसमें नल में पानी आता है टाइम में नहीं?
आता है जी, मतलब एक घंटा आएगा पूरे गांव के लिए, तो चार गांव है ही, चार गांवों के लिए पूरा नहीं होता, टैंक छोटा है, मोटरें छोटी लगी हैं, वो करते नहीं वो।
तो इस गांव में कितने कितने घर हैं?
यहाँ बीस पच्चीस घर हैं, इसमें बीस पच्चीस यहाँ है, दस बारह पार है और नीचे है, और रुग्गी जहाँ वो आगे रुग्गी है जी, वो चार गाँवों को पानी है यहाँ से। और टैंक आप देखोगे तो सारा बीस हज़ार लीटर का भी नहीं है।
तो जैसे अ, स्वर्ण सिंह जी यहाँ पहुँचे, स्वर्ण सिंह जी आ, आप कुछ और कहना चाहेंगे इस इलाके के बारे में?
हाँ जी, मैं इस इलाके को अच्छी तरह से छान रहा हूँ। एक एक गांव को मैंने टच किया है। अभी देखो एक एक घर है ये पहाड़ियों पे, एक घर आर है, एक घर पार है। इनको हर जगह मैं टच कर रहा हूँ और इनकी समस्या सुन रहा हूँ और नोट कर रहा हूँ कि अगर हमें मौका मिलता है तो हम चले ही इन इन्हीं समस्याओं को हल करने के लिए, क्योंकि ये जो हमारे एमएलए आज तक आए हैं, ये एमएलए बढ़ने के बाद जब लास्ट डे होते हैं ना जी इलेक्शन के, तभी इनके दर्शन होते हैं। मरने के बाद ये मिलते नहीं हैं हमारे लोगों को। हमारे लोगों की ये बहुत भारी शिकायत है कि हमने तो देखा ही नहीं हमारे एमएलए को, जब वोट डाली थी जब ही देखा था, उससे पहले वोट डालने से उसके बाद नहीं हमने देखा। बहुत लोग ऐसे हैं कि जो उन, इनको देखने के लिए भी तरस गए। मैं चाहता हूं कि इस परंपरा को तोड़कर हम हर पंचायत में हर महीना या दो महीने जैसे नंबर आता है, हर पंचायत में हम मीटिंग रखेंगे, लोगों की समस्याएं हल करेंगे। वहीं कुछ जो मौके पे कर सकते हैं हम मौके पे हल करेंगे, जो आगे जो थोड़ी बड़ी समस्या है उसको उस तरीके से हल करेंगे। हम एक नया करके दिखाना चाहते हैं कि अलग से हम काम करें, कि हम भी अगर उसी श्रेणी में रहेंगे तो फिर हमारा चलने का कोई फ़ायदा नहीं। मैं तो एक आम आदमी के लिए, एक गरीब आदमी के लिए मैंने ये प्रण लिया है कि मैं कुछ करके दिखाऊं और मैं चला ही इसी उद्देश्य से हूँ।
तो जैसे आपने बताया कि अ, यहाँ पर जो अ, एक बार उम्मीदवार जीत जाता है दोबारा नहीं आता, लेकिन ऐसा भी है कि पुराने ज़माने के जो लोग हैं वो एक पार्टी से बंधे हुए हैं, उनकी पक्की वोट होती है कि हमने कांग्रेस को डालनी, हमने बीजेपी को डालनी। तो इस गांव में भी ऐसा कुछ है?
ऐसा कुछ नहीं है सर, अब बदलाव है, क्योंकि इन दोनों से रह चुके हैं मतलब कांग्रेस बीजेपी से कोई काम ही नहीं है। जब काम ही नहीं होना लोगों का क्या करना। अभी यहाँ नेट की प्रॉब्लम है, यहाँ नेट ही नहीं है।
तो लेकिन
यहाँ आप देख लो, आपका सिग्नल ही नहीं होगा यहाँ। यहाँ कोई बच्चा जैसे घर में आके पढ़ाई करनी है बच्चे ने, वो कैसे करे? यहाँ कोई सिग्नल ही नहीं है, बिल्कुल भी
लेकिन अब आपके पास विकल्प बहुत हैं, जैसे बीजेपी के कैंडिडेट हो गए, कांग्रेस के कैंडिडेट हो गए, आम आदमी के हैं, ए- एक मेरा ख्याल अ, एक दो पार्टीज और भी हैं, एक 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 इंडिपेंडेंट भी खड़े हैं, तो कहीं ना कहीं वो वोटों को इफेक्ट तो डालेंगे।
डालेंगे, ज़रूर डालेंगे, सभी को डालेगा। इसमें तो मतलब आम आदमी पार्टी भी निकाल सकती है सीट। अगर जैसे हम प्रयास चल रहा है हमारा तो सीट हमारी निकलेगी।
उसकी मेन दिक्कत क्या थी सर, जो हमारे बुजुर्ग थे, जब ये मीडिया नहीं था, सोशल मीडिया नहीं था, टीवी नहीं था, मोबाइल नहीं थे। अब सोशल मीडिया इतना बढ़ गया, जो बच्चे स्कूल में जाते हैं, पढ़ते हैं, वो देखते हैं, फेसबुक चेक करते हैं, इंस्टाग्राम चेक करते हैं। तो अब ये बदलाव इसलिए आएगा, जो नई जनरेशन है वो इस रिवाज को बदलेगी। और उन्होंने केजरीवाल जी का काम देखा है दिल्ली में कि कैसे फ्री एजुकेशन करी है, फ्री बसें करी है, फ्री बिजली करी है, अच्छे हॉस्पिटल बनाए हैं।
लेकिन बीजेपी वाले तो ये कहते हैं कि जी अ, जो आप वाले हैं वो एक अ, विज्ञापन वाली सरकार है।
वो ऐसे होता है जी, जब नया आदमी घर में आता है ना, जब पता लगता है कि मेरी टक्कर में कोई आ गया, तो उसको लोग चोर भी कहते हैं कि ये तो चोर है, ये भाग जाएगा। ऐसे जब बीजेपी वाले पचहत्तर साल से लूट रहे हैं, अब केजरीवाल जी ने बंद करा है ना, वो तकलीफ तो होएगी इनको। अब जयराम जी की भी नींद उड़ी हुई है, कांग्रेस की प्रतिमा सिंह जी की नींद उड़ी हुई है।
लेकिन जयराम जी तो ये कहते हैं कि हम।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें अर्थ प्रकाश टीवी और बेल आइकन दबाना ना भूलें।